Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ pohe ki recipe. इतना ज़्यादा इजी रेसिपी आज आपके लिए लेकर आई हूँ। इसे आप एक बार देख लोगे तो ज़रूर बनाओगे। इसका टेस्ट और बनाने का तरीका बहुत ही ज़्यादा इजी है। जितना ये बनाने में आसान है उतना ही ज़्यादा टेस्टी भी है खाने में। तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, गहरा एक बर्तन में अपने पोहे को डाल लेते हैं फटाफट से। और इसमें हम पानी डालेंगे। ये मेरा एक गिलास है, मैंने यहाँ दो से तीन गिलास इसमें पानी डाला था। फ्रेंड्स, हमारे दो तरीके के पोहे आते हैं। ये हमारा मोटा वाला पोहा है और इसे आप दो पानी धुल भी लेना। इसमें आप देख सकते हो कुछ काला काला ये हमारा निकल रही है, हमारा भूसी होता है इसमें का जो गंदगी होता है वो हमारा निकल गया है। और फिर उसके बाद आपको इसे दो पानी से अच्छी तरीके से धुल लेना है। फिर ये जो बड़े वाले छन्नी आते हैं ना, उसमें आपको इसे ट्रांसफ़र कर लेना, पूरा पानी इसका निकल जाएगा। नीचे एक गहरा बर्तन मैंने रख दिया था कि पानी उसका नीचे निकल जाएगा और ये जो पोहा है ऊपर ही रह जाएगा। और इसे हम रख लेते हैं साइड में। फटाफट से आगे की सामग्री हम देख लेते हैं। तो आइए हम सामग्रियों को अपना देखना शुरू करते हैं। हमने क्या क्या यहाँ लिया है। ये मेरा अदरक है, मैंने इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर दिया था। ये मेरा हरी मिर्च है गाइस, ये मेरा मूंगफली है एक कटोरी, और ये मेरा प्याज है, मैंने इसे बारीक कट कर लिया था। मेरा दो प्याज है, धनिया पत्ती है और कड़ी पत्ता है गाइस। ये मेरा, मैंने धनिया धनिया पत्ती को मैंने थोड़ा सा यहाँ कट कर लिया था।
पत्ती नहीं है।
ये मेरा है काली मिर्च का पाउडर, ये मेरा है जीरा,
पानी ये दिया नहीं है।
ये गाइस हमारी राई। इन सारी चीज़ों से आज हम अपना बनाने वाले बहुत ही अच्छा नाश्ता। और ये मेरा मूंगफली, मैंने आपको पहले बताया था, इससे मैं बता दे रही हूँ। फिर ये है गाइस मेरा आलू, मैंने इसे कैसे कट किया, छोटे छोटे थोड़ा सा शेप में कट कर लिया है, ज़्यादा छोटा आपको नहीं करना है। और गाइस इन्हीं सारी चीज़ों से आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही अच्छा और अमेजिंग सा नाश्ता। तो हम उसे भी साइड में रख लेते हैं, पानी जो है हमारा साइड में उसे फेंक देंगे। और जो ये हमारा पोहा है ना, इसे कहीं कहीं गाइस चिवड़ा भी बोलते हैं। आप देख सकते हो कितना अच्छी तरीके से हमारा खिला खिला पोहा तैयार हो चुका है, उभरा हुआ। इसे अब हम एक प्लेट या गहरे बर्तन में आप इसे निकाल लीजिए, साइड में रख दीजिए। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को मेरे सपोर्ट करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो आपको तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। और अब इसमें हम थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और इससे अच्छी तरीके से आप एक बार मिक्स कर दीजिए। मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया और थोड़ा सा हल्दी और हम डालेंगे गाइस।
आप देख सकते हो हमने अच्छी तरीके से इसे मिक्स कैसे कर दिया है। अब इसे हम रख लेते हैं साइड में। हम अपने गैस पे रखते हैं एक पैन और उसमें हम डालेंगे फटाफट से ऑयल और फिर इसमें हम डाल देंगे अपने मूंगफली को। इसे आपको अच्छी तरीके से भून लेना है गाइस, एकदम काला आपको नहीं करना है, एकदम बस गोल्डन कलर आने तक बस आपको भुनना है एकदम। बहुत ज़्यादा जैसे आपको जलाना नहीं है, वरना खाने में इसका फ्लेवर जो है अच्छा नहीं आएगा। आप देख सकते हो ज़्यादा हमने नहीं इसे भुना है, बहुत ही कम भुना है। और इसे हम फटाफट से अपने तेल में से निकाल लेते हैं हम अपनी मूंगफली को। इसे हम अपने मूंगफली को साइड में रखते हैं और ये जो हमारा आलू था इसे फटाफट से उसी ऑयल में गिरा देंगे। थोड़ी देर से हम ढक के रख देंगे गाइस। थोड़ी देर बाद आप देखोगे तो एकदम हमारा कलर थोड़ा सा आलू का चेंज हो गया होगा, एकदम brown colour, golden brown colour आ रहा होगा। आप देख सकते हो हमारा आलू का कलर कैसा चेंज हो चुका है। फटाफट से अपने तेल में से आलू को भी निकाल लेंगे। अब इसे हम फटाफट से रख देते हैं साइड में। आगे की प्रोसेस को भी हम फटाफट से आपको दिखाते हैं। प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर करिएगा। फिर उसी सेम तेल में हम अपने प्याज को भी डाल लेंगे। प्याज को एकदम आपको भुनना नहीं है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। और फिर इसमें हम डाल देंगे ज़ीरा। ये मेरी राई है, इसे भी हम अपने तेल में डाल देंगे। बस थोड़ा सा आपको प्याज को भुनना है, इसका कच्चापन निकल जाए तब तक भुनना है बस। और ये जो मेरा अदरक था और हरी मिर्च था ना, इसे मैं इसमें डाल दूँगी। फिर गाइस ये जो हमारा पोहा है ना, हम अपने पैन में जब डालेंगे तो हम अपने फ्लेम को एकदम लो कर देना। इसे कहीं कहीं गाइस चूड़ा भी बोलते हैं। और अब हम अपने पोहे को अपने पैन में फटाफट से डाल देंगे। फिर जो हमारी मूंगफली थी ना, जो हमने यहाँ भून के रखा था, उसे भी इसमें डाल देंगे। और ये जो आलू था उसे भी हमने इसमें डाल दिया है। और अब क्या है, बस इन सारी चीज़ों को आपको अच्छी तरीके से मिलाते हुए ऊपर से नीचे करते हुए अच्छी तरीके से मिला लेना है। और इसमें मैंने डाला है काली मिर्च का पाउडर एक चम्मच, स्वाद अनुसार नमक, अकॉर्डिंग टू टेस्ट आप यहाँ नमक ले सकते हो। फिर आपको अच्छी तरीके से इसे मिला लेना, चला कर चलाते हुए। आप खुद ही देख सकते हो इतना ज़्यादा टेस्टी सा आपको दिख रहा होगा भी हमारा बन रहा है। और आप देख सकते हो धीरे धीरे हमारा येलो हो रहा है, क्योंकि जो गाइस हमने पहले हल्दी डाला था ना चूड़ा में, बस उसी का असर है। ये धीरे धीरे हमारा येलो होता जाएगा। कितना अच्छा प्यारा आ रहा है हल्दी का। मैंने सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है और मैं इसे ढकूँगी तो लो फ्लेम पे आपको दो मिनट तक के लिए बस गाइस ढकना है।
अब हमारा दो मिनट हो गया, हम गैस को फटाफट से ऑफ़ कर देंगे। आप इसे बारह महीना बना के तैयार कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए हमें किसी चीज़ का वेट नहीं करना है। हमारा सारे सामग्री हमारे पूरे बारह महीना मिलता है। आप जब चाहे, जब जी चाहे आप इसे नाश्ते में बना सकते हो। इतनी ज़्यादा इजी सी रेसिपी हमारी बन के आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ। ये मेरा कड़ी पत्ता आप अगर डालना चाहो तो फ़ौरन के साथ आप डाल सकते हो। उसके बाद ये मेरा धनिया का पाव, धनिया पत्ती है, इसे मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। मैंने धनिया पत्ती को कट कर लिया था पहले से। फिर आपको अच्छी तरीके से मिला लेना है, फिर कि धनिया पत्ती हमारा पोहे में मिल जाए। कितनी ज़्यादा इजी रेसिपी थी। प्लीज़ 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 मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। फटाफट से हमने फ्लेम को बंद करके मैं इसे हटा लूँगी। ये लीजिए भाई, हमारी सर्व होने के लिए आज का नाश्ता तैयार। इतना ज़्यादा टेस्टी और इजी सा रेसिपी था। Thank you for watching my video. हाँ रहा, आपको कोई और भी वीडियो चाहिए होगा आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं आपके लिए ज़रूर वीडियो लाऊंगी। कितना ज़्यादा प्यारा सा हमारा हल्दी का खिला खिला कलर भी आ चुका है। इतना ज़्यादा टेस्टी नाश्ता हमारा बन के तैयार है। आप सुबह के नाश्ते में बनाइए या शाम के नाश्ते में बनाइए, बहुत ही मज़ा आने वाला है भाई इसके तो। वाओ, मैं तो जा रही हूँ खाने। ओके बाय, फिर मिलते हैं अगले न्यूज़ रेसिपीज़ में।